So hello and welcome back to the another video. और आज हम बात करने जा रहे हैं नो वे होम के पोस्ट क्रेडिट सीन के बारे में। नहीं नहीं ये वाला नहीं, दूसरा वाला जो कि एक्सटेंडेड कट में होगा। तो चलिए बात करते हैं कि वो क्या हो सकता है। हाँ तो देखो, नो वे होम में जो पोस्ट क्रेडिट सीन था वो तो एक ये था जिसका कोई ज्यादा सेंस नहीं था, और दूसरा हमें मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस का टीजर ही बता दिया था। अब देखो, जब दो अगस्त को एक्सटेंडेड कट रिलीज होगा तो उसमें ये वाला पोस्ट क्रेडिट सीन तो होगा, लेकिन मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस का टीजर तो नहीं होगा, क्योंकि वो तो मूवी भी आ गई और मूवी ने काफी अच्छा डिसअपॉइंट किया हमें। तो इसीलिए सोनी को कुछ ना कुछ तो रखना ही पड़ेगा सेकंड पोस्ट क्रेडिट सीन के लिए। तो यही बात आती है इस पोस्ट क्रेडिट सीन की, जिसमें हमें बताया जाएगा कि एंड्रू गारफील्ड और टॉमी अपने यूनिवर्स में जाने के बाद क्या करते हैं, क्योंकि उन सभी विलन्स को ये पता चल गया था कि वो कैसे मरने वाले हैं, तो क्या वो उस यूनिवर्स में मरेंगे। और सबसे अच्छी बात, सोनी की सबसे अच्छी मूवी देखी हो मॉर्बियस, हाँ तो उसमें वल्चर कैसे मॉर्बियस के यूनिवर्स में आ जाता है, तो बिल्कुल ऐसे ही मार्वल कुछ ना कुछ करके एंड्रो को भी उसी यूनिवर्स में भेज देगा, क्योंकि उस यूनिवर्स में वेनम भी है जिसे एंड्रो को लड़ने की काफी इच्छा थी, और मॉर्बियस भी है, और फिर वल्चर भी तो आ ही गया है। देखो यार, वल्चर जा सकता है तो एंड्रो क्यों नहीं जा सकता मॉर्बियस के यूनिवर्स में। तो हाँ देखो, एक्सटेंडेड कट में हमें कुछ ज्यादा तो नहीं, पर हाँ पोस्ट क्रेडिट सीन तो मिल ही जाएगा एक और नया देखने के लिए। अब मैं आप पर छोड़ता हूँ, मुझे सोच कर बताओ कि ऐसा होगा या नहीं। और यार ये भी बता देना कि एक्सटेंडेड कट देखने कौन कौन जा रहा है। मैं तो पक्का जाऊंगा, भले ही मेरी सिटी में हो या ना हो, पर दूसरी सिटी में जाकर देखूंगा, पर देखूंगा जरूर।